कि देखे स्टुडेंट्स अभी हम पढ़ रहे है प्रोपरिटीज ऑफ मेटल और नोन मेटल तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं मैलेविलेटी किया है इसके बारे में हम आपको बताते हैं मैटल्स आर मैलेविल्स जित्ती भी मैटल है लगबग वो सभी मैलेविल होती हैं जबके नौन मेटल्स आर नौट मैलेविल लेकिन जो नौन मेटल्स होती है नौन मेटल्स वो मैलेविल नहीं होती है तो पहले पता करते हैं यह मैलेविलिटी होती क्या है ठीक है तो तो प्रोपर्टी विच अलाव दमेटल्स तो हैमर्ड इंटो दस शीट इस कॉल मैलेविलेटी ठीक है, तो माल लिजे ये एक Aluminium है, माल लिजे Aluminium Metal है, हमने इसकी ball ले, और फिर इसको using a hammer, एक hammer को use किया, और हमने इसको beat किया, इससे बहुत जादा प्रीटा, तो क्या होगा थोड़ी देर बाद इसकी shape थोड़ी ऐसी हो जाएगी, और फिर इसकी shape थोड़ी ऐसी हो जाए metals है, सभी, वो कैसी है, वो सभी malleable है, ठीक है, अच्छा, आगे पढ़ते हैं, अगर non-metals की बात करें, तो non-metals बिल्कूल भी ऐसा कुछ नहीं होता, माल लिजे हम एक Sulfur ले, Sulfur क्यूंकि non-metal है, ये Sulfur के piece है, और हम इसको जैसे ये hammer से मारेंगे, तो ये sheets की form में नहीं toot पाएगी, क्या होगा, इसके साथ ये बिखर जाएगी, और इसकी बहुत सारे powder type कुछ बन जाएगा, इसको मारेंगे तो, लेकिन हम इसको turn नहीं कर सकते, sheets की form में हम इसको change नहीं कर सकते, तो ये जो property हुई, ये हुई malleability, अगर हमने sheets के रूप में, अगर किसी चीज को तोड़ लिया, तो वो malleable है, और अगर हम उसको नहीं तोड़ पाए, और वो बिखर गई, तो क्या बोलेंगे हम उसको, उसको हम बोलेंगे, brittleness, ये राप brittleness, तो the property due to which non-metal break on hammering, is called brittleness, तो जो metal होते हैं, जो metals होते हैं, वो malleable होते हैं, malleable, ठीक है, और जो non-metal होते है वो कैसे होते हैं, वो brittle होते हैं, brittle मतलब बिखर जाने वाले, तो अगर hammer बार कर आपको किसी चीज को, आप metal की तरह उसको, ऐसा malleable बना सकते हैं, तो उसको, sheets की तरह बना सकते हैं, तो आप बोलेंगे, कि ये malleable है, तो ये metal है, और आपने अगर उस पर hammer लगाया, मारा जो लेंच बॉक्स में, aluminium foil के यूज करते है, aluminium foil, तो aluminium foil अपने देखा होगा, roll होता है, तो वो क्या होता है, वो mainly aluminium होता है, aluminium की इतना पीट-पीट कर उसको, malleability की उसकी एकतम, चलम सीहमा तक पहुचा कर उसको, बहुत जादा थिन कर ले जाता है, बहुत जादा पतला, कि वो ह हमेरे हाथ से भी हम उसको far सकते हैं, उसको cut कर सकते हैं अपने हाथ से भी, तो इस तरह से malleability को metal show करती है, और जो non metals होती है, वो malleability show नहीं करती, वो brittleness को show करती है, ठीक है, तो यह ता, इसके अलाबा, इसका क्या use है, malleability का क्या use है, देखिए मैं आपको बताता हूँ, म जो blacksmith होता है, वो क्या करता है, इसको इतना मारता है, इतना मारता है, इतना मारता है, शीट में तोड़ लेता है, उसके शीट के बाद वो काफी उसका use करता है, देखिए आपने घर में अपने देखा होगा, कि कुछ X होती है, तो X जो होती है, वो इस तरह की होती है, तो X में जो यह iron यूस किया गया है, यह malleability का example है, इसको पीट-पीट के ऐसा बनाया गया है, अब यहां पर देखिए आप, यहां पर देखिए यह शीट के रूप में इस तोड़ लिया गया है, इस metal, लेकिन अगर आप pencil की बात करें, pencil में यह क्या होता है, देखिए यह होता है, तो graphite जो होता है, वो mainly carbon होता है, right, carbon क्या होता है, carbon होता है, non-metal, non-metal, तो carbon non-metal होता है, लेकिन अगर आप pencil की लिपर, अगर आप hammer मारते हैं, तो क्या होगा, यह पिख कि अब नों नॉन मिटल्ल हैं जलैंड नॉंजितने भी नॉनमेटल हैं चारजी है तो मेंखनें लिए या को फोल जो तो कोल सामन लिक नुली करव ओता है यह बात आपको पता होता है दो अगर विश्कों टोड़ेंगे तो तो यह शीर्ट के रूप में नहीं होगा, मतलब मेलेडिं नहीं होगा, यह क्या होगा, भिखन जाएगा, और इन बृट्डelनेस को शो करेगा, तो 위्लीरिटी क्या होती है, अब हम सीखता है, डक्टीनिटी क्या होती है,